Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे लेटर Mughals के बारे में। तो जल्दी से आप अपना कॉपी पेन लीजिए और अच्छे से नोट्स बनाइए। फर्स्ट है हमारा Bahadur Shah फर्स्ट, ठीक है। इनका जो रियल नेम था वो था Muazzam एंड title था Bahadur Shah एंड Shah Alam फर्स्ट, ठीक है। इन्होंने क्या किया कि एक शांतिवाद नीति अपनाई, जिस वजह से इनको किस नाम से जानते थे, शाह बेखावर के नाम से जानते थे, ठीक है। He made peace with Guru Gobind Singh and Chhatrasal. इन्होंने क्या किया कि गुरु गोविंद जो, अ, सिखों के दसवें गुरु थे, ठीक है, और छत्रासल के साथ जो इन्होंने, अ, शांति बनाए रखी। He granted Sardeshmukh to Maratha and release Shahu. और इन्होंने जो है सरदेशमुख मराठा को दिया और, अ, शाहू को क्या किया, रिलीज करवाया। एंड, अ, इसके बाद है he force Ajit Singh of the Mewar to submit but later, uh, recognise him as the Rana of Mewar. इन्होंने जो है अजीत सिंह जो थे मेवाड़ के, उनको जो है फोर्सफुली फोर्स किया सब सबमिट के लिए, बट आफ्टर, अ, जो है बाद में उनको जो है राणा ऑफ मेवाड़ के रूप में माना, ठीक है। He defeated Rana Banda Bahadur at Lohagarh. Banda Bahadur कौन थे? जो गुरु गोविंद सिंह के ये शिष्य थे, ठीक है। इनकी डेथ के बाद जो है इन्होंने आगे सिख को जो है आगे बढ़ावा दिया, ठीक है। He defeated Banda Bahadur at the Lohagarh. तो इनको कहाँ पे मारा, लोहारगढ़ में म-, हराया, ठीक है। He was not able to eliminate Jizya. जो Bahadur Shah वन थे वो जो थे एबल नहीं थे जजिया कर जो था, ठीक है। जजिया कर हमने पढ़ा कि औरंगजेब ने इसको स्टार्ट किया दूसरी बार, ठीक है। इसके लिए ये एलिमिनेट करने के लिए एबल नहीं थे, बट इन्होंने जो स्पोर्ट, अ, म्यूज़िक को जो है सपोर्ट किया, ठीक है। उसके बाद है हमारे जहादर। Jahandar Shah जो बारह, सतारह सौ बारह से लेकर सतारह सौ तेरह तक का इनका टाइम पीरियड था। Jahandar Shah won, uh, the बारह succession due to the support of the, uh, Zulfikar Khan, ठीक है। जो, अ, जहादर थे, ठीक है, इन्होंने जो है उत्तराधिकारी के लिए लड़ाई जीती, किसके सपोर्ट में, जुल्फिकार खान के सपोर्ट में, ठीक है। He was the first puppet Mughal empire. ये एक ऐसा मुगल एम्पायर था जो दूसरों की इच्छा के अनुसार जो है काम करता था। और जो जय सिंह ऑफ अबेर थे उन्होंने इनको title दिया था मिर्ज़ा रासवाय एंड अजीत सिंह जो थे उन्होंने इसको अवार्ड दिया, अवार्ड या title दिया महाराजा का, ठीक है। फिर जहादर खान ने क्या किया कि जजिया कर को ख़त्म किया। उसके बाद आता है Farrukhsiyar. Farrukhsiyar का टाइम पीरियड था सतारह सौ तेरह से लेकर सतारह सौ उन्नीस तक का। और ये जो थे राजा बने सैयद ब्रदर की हेल्प से, इनकी हेल्प से कौन थे Syed brother, Abdul Khan and Hussain Khan, ठीक है। आपने नाम याद रखना है। Who were the Wazir and Mir Bakshi, कौन थे ये, वजीर और मीर बख्शी थे। फिर है उसके बाद जुल्फ़िकार खान वॉज मर्डर। जुल्फ़िकार खान जो थे इनका इन्होंने मर्डर कर दिया, ठीक है। बंदा बहादुर को भी इन्होंने मार दिया गुरदासपुर में।
और इन्होंने जो है Farrukhsiyar को जो है मार दिया। किसने? जो सैयद ब्रदर थे उन्होंने मराठाओं की हेल्प से 1719 में Farrukhsiyar को मार गिराया। सुरमन कमीशन जिसको लीड कर रहे थे कौन? जॉन सुरमन, ठीक है, उन्होंने इनके कोर्ट में विजिट किया। उसके बाद आ जाता है हमारे Muhammad Shah. Muhammad Shah का जो टाइम पीरियड है वो है 1719 से लेकर 1748 तक का। ये भी किसकी हेल्प से राजा बने? सैयद ब्रदर की हेल्प से राजा बने, ठीक है। फिर सैयद ब्रदर को जो है इन्होंने मार गिराया एक षड्यंत्र रच के, किसके साथ? नोबल, जो नोबल्स वगैरह थे, रईसी थे, 1720 में उन्होंने साथ उन्होंने षड्यंत्र रचा और सैयद ब्रदर को मार गिराया। फिर है हमारे निज़ाम उल, उल मुल्क, ठीक है, उनको जो है एज अ वज़ीर अपॉइंट किया गया इनके शासनकाल में, और बंगाल को जो है मुर्शिद कुली खान की गवर्नरशिप में जो है एक्वायर कर लिया गया। फिर आते हैं हमारे Saadat khan. जो Saadat khan थे, ठीक है, उनको जो है अब्दा का गवर्नर अपॉइंट किया गया। Nadir Shah ने इंडिया पे अटैक किया 1739 में। फिर बैटल ऑफ करनाल हुई 1739 में, ठीक है, वो किसके बीच हुई? Nadir Shah और मोहम्मद के बीच हुई, जिसमें मोहम्मद को इन्होंने हरा दिया। और ही टुक अवे the तख्त तौस, जो एक मोर का सिंहासन था, मोर वाला सिंहासन, और एक Kohinoor Diamond था, वो दोनों चीज़ें इन्होंने ले ली। किसने? Nadir Shah ने। Ahmed Shah Abdali ने जो है इनके शासनकाल में फर्स्ट टाइम रेड डाली, और इनका जो निकनेम था Ahmed Shah Abdali का वो था रंगीला। फिर है हम कुछ कोहिनूर के डायमंड में कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं। Kohinoor Diamond जो है कौन सी माइन पे था? रायलसीमा इन आंध्र प्रदेश, रायलसीमा खान में, ठीक है, पाया गया। ये, ये फर्स्ट टाइम किसके पास था? काकतीय डायनेस्टी के पास। बाद में ये किसके हाथ हो गया? दिल्ली सल्तनत के बाद पास। उसके बाद फिर ये फिर से आगे पास हुआ बाबर के पास इन 1526 में, और 1526 में पानीपत की फर्स्ट लड़ाई भी हुई। शाहजहाँ ने जो है उसके बाद शाहजहाँ के पास गया। शाहजहाँ ने क्या किया कि ये जो Kohinoor Diamond था इसको जो, जो मोर वाला सिंहासन था उसके ऊपर इसको रख दिया, ठीक है, प्लेस कर दिया उसके ऊपर। फिर उसके बाद ये जो है Nadir Shah ने 1739 में इसको कोई दोनों, ये दोनों चीज़ें ले ली। फिर आ जाता है हमारे पास Ahmed Shah. Ahmed Shah का टाइम पीरियड था 1748 से लेकर 54 तक का। Ahmed Shah Abdali ने जो है दिल्ली पे जो है काफ़ी टाइम कई बार जो है अटैक किया दिल्ली के ऊपर, ठीक है। ये और पंजाब एंड जो मुल्तान था उन्होंने जो है उनको सौंप दिया गया। फिर है हमारे पास आलमगीर। आलमगीर के शासनकाल में क्या हुआ कि Ahmed Shah ने जो है दिल्ली को जो है ऑक्यूपाई कर लिया था।
Third battle of panipat, Panipat की तीसरी लड़ाई कब हुई? सतारह सौ इकसठ में हुई। और पानीपत की पहली लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस में हुई और पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन में हुई, ठीक है। तो तीसरी लड़ाई किस किस के बीच हुई? मराठा और Ahmed Shah अब्दाली के बीच हुई, जिसमें मराठा हार गए। और मराठा को लीड कौन कर रहे थे? सदाशिव राव भाऊ, ठीक है। उस टाइम पे पेशवा कौन थे? बालाजी बाजी राव। फिर हम पढ़ेंगे शाह आलम सेकंड के बारे में। इन्होंने ही क्राउंड हिमसेल्फ, ताज पहना, ठीक है, अंडर द किस, अंडर किसके under? Shujauddaula protection in Bihar, ठीक है। एंड वहाँ पे ये बारह साल तक रहे। फिर एक बैटल हुई, Battle of Buxar इन सतारह सौ चौंसठ में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, कब हुई, डेट याद रखनी है, किसके बीच हुई ये भी याद रखना है। अब बक्सर की लड़ाई सतारह सौ चौंसठ में हुई, ही defeated by the British. किसके बीच हुई? शाह आलम सेकंड के बीच हुई और ब्रिटिशरों के बीच हुई, जिसमें जो है ब्रिटिशरों ने इनको हरा दिया, ठीक है। ही और ये जो है इलाहाबाद में रहने लगे, ही lived for several year at the Allahabad, ठीक है। एंड फिर उसके बाद एक ट्रीटी हुई, संधि हुई, Treaty of allahabad इन सतारह सौ पैंसठ। सतारह सौ पैंसठ में एक संधि हुई, किसके बीच हुई? शाह आलम सेकंड के बीच हुई एंड रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुई। फिर है अकबर सेकंड। अकबर सेकंड सतारह अठारह सौ छः से लेकर सैंतीस तक का इनका टाइम पीरियड था। He sent Ram Mohan Roy Rai as a ambassador to Britain and give him the title of Raja. इन्होंने राम मोहन राय को जो है राजदूत बना के ब्रिटेन भेजा और उनको एक टाइटल दिया राजा का, ठीक है। Akbar second started the Hindu Muslim unity festival. Akbar second ने Hindu Muslim unity festival start किया, फूल वालों की सैर, ठीक है। फिर है हमारे पास लॉर्ड हास्टिंग ने क्या किया, जो मुगलों की सोवरनिटी थी, जो इनकी जो रूल्स थे उनको एक्सेप्ट नहीं किया, उनको मतलब समाप्त कर दिया, ठीक है, मतलब एक्सेप्ट नहीं किया इन्होंने उसको। आज हम इतना ही करेंगे, फिर इसका जो नेक्स्ट चीज़ रह जाते हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इसी के साथ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए और अपनी फीडबैक कमेंट में ज़रूर दीजिए। Thank you.